जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। नमस्कार, next ias में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम The Hindu, Indian Express और PIB की महत्वपूर्ण सुर्खियों को कवर करेंगे। हमारी पहली खबर संबंधित है bangladesh से, क्योंकि यहाँ की प्रधानमंत्री sheikh hasina ने इस्तीफा दे दिया है और वह देश छोड़कर भाग गई हैं। इसका मुख्य कारण है सरकारी नौकरियों के लिए कोटा प्रणाली के खिलाफ कई सप्ताह तक चले विरोध प्रदर्शन अब हिंसा में बदल गए हैं। यहाँ पर हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण यह जानना है कि bangladesh की इस स्थिति का प्रभाव भारत पर कैसे पड़ेगा। आपको बता दें कि दक्षिण एशिया में bangladesh भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है और पड़ोसी देश में उठे राजनीतिक तूफान का असर निर्यात पर देखा जा सकता है और इससे bangladesh में चल रही परियोजनाओं पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, जिससे निवेशक भी प्रभावित हो सकते हैं। अगली खबर संबंधित है एल्डरमैन की नियुक्ति से, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय ने हाल ही में फैसला सुनाया है कि उपराज्यपाल अपनी मर्जी से दिल्ली नगर निगम में एल्डरमैन की नियुक्ति कर सकते हैं। इस संबंध में उपराज्यपाल को शक्तियां दिल्ली नगर निगम अधिनियम से प्राप्त हैं, जिसके तहत दिल्ली L-G को 10 एल्डरमैन को नामांकित करने का अधिकार है, जिनकी आयु 25 वर्ष से अधिक होनी चाहिए और नगर पालिका प्रशासन में विशेष ज्ञान या अनुभव होना चाहिए। हालांकि एल्डरमैन को एमसीडी बैठकों में वोट देने का अधिकार नहीं होता, लेकिन वे वार्ड समिति के माध्यम से सदन के कामकाज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और आपको बता दें कि भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के लिए विशेष प्रावधान है। अगली खबर संबंधित है लड़की बहन योजना से, क्योंकि हाल ही में बॉम्बे हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना को चुनौती देने वाली एक जनहित याचिका खारिज कर दी है। कोर्ट ने कहा है कि यह योजना महिलाओं के लिए लाभकारी है और यह कोई भेदभाव नहीं करती। अगर हम मुख्यमंत्री लड़की बहन योजना की बात करें तो इस योजना के तहत 21 से 65 वर्ष आयु की उन पात्र महिलाओं के बैंक खातों में 1500 रुपए हस्तांतरित किए जाने का प्रावधान है, जिनके परिवार की आय 2.5 लाख रुपए से कम है। हाल ही में देश के कई राज्य ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से शराब की होम डिलीवरी की अनुमति देने के लिए पायलट प्रोजेक्ट पर विचार कर रहे हैं। इसके पक्ष में मुख्य तर्क यह है कि शराब की बिक्री पर उत्पाद शुल्क केंद्र और राज्य सरकारों के लिए राजस्व उत्पन्न करने में मदद कर सकता है और इससे नशे में गाड़ी चलाने की घटनाओं को कम करने और सड़क यातायात दुर्घटनाओं और चोटों को रोकने में मदद मिल सकती है। लेकिन इसके विरुद्ध में भी कुछ तर्क हैं, जैसे कि मांग पर शराब की उत्पन्न, जैसे इससे अत्यधिक शराब पीने को बढ़ावा मिल सकता है और शराब के उपयोग से संबंधित नुकसान हो सकता है, क्योंकि शराब एक कैंसरकारी पदार्थ है और ये कम से कम 7 प्रकार के कैंसर का कारण बनती है। शराब के सेवन से चोटों और अन्य पदार्थों के दुरुपयोग, मानसिक बीमारियों, मधुमेह, हृदय और रक्त वाहिकाओं के रोगों का खतरा भी बढ़ सकता है। और आपको बता दें कि 2019 में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के एक सर्वेक्षण के अनुसार 2018 में भारत में 10 से 75 वर्ष आयु वर्ग में लगभग 16 करोड़ शराब उपयोगकर्ता थे।
और शराब के सेवन से देश में हर साल तीन लाख मौतें होती हैं। कुछ राष्ट्रीय नीतियों को छोड़कर जिनमें नशे में गाड़ी चलाने के कानून और स्वस्थ चेतावनी लेबल शामिल हैं, शराब उपयोग नीतियों को राज्यों को सौंपा गया है, जिसके परिणाम स्वरूप नीति निर्धारण और और कार्यान्वयन में व्यापक बदलाव आया है। हाल ही में वित्त मंत्रालय ने प्रयोगशाला रसायनों पर लगाए गए सीमा शुल्क में वृद्धि को वापस ले लिया है, क्योंकि केंद्रीय बजट में सरकार ने प्रयोगशाला रसायनों पर सीमा शुल्क 10 प्रतिशत से बढ़ाकर 150 प्रतिशत कर दिया था, जिससे अनुसंधान बजट पर असर पड़ा। अगर हम प्रयोगशाला रसायनों की बात करें तो इनमें आयातित रसायन, अभिकर्मक और ये वैज्ञानिक अनुसंधान के लगभग हर क्षेत्र में प्रयोगात्मक अनुसंधान के लिए महत्वपूर्ण है। इनमें ऑक्सीडाइजर, संरक्षक एसिड और संपीड़न गैस शामिल है, जिनका उपयोग शोधकर्ताओं द्वारा प्रयोग करने और यहाँ तक कि नए उत्पाद बनाने के लिए किया जाता है। जम्मू कश्मीर में धारा 370 के प्रभाव से हटने के पाँच साल पूरे हो चुके हैं। इस मौके पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वह देश के इतिहास में एक महत्वपूर्ण क्षण था और ये जम्मू कश्मीर की तरक्की और समृद्धि की एक शुरुआत थी। आपको बता दें कि 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 को निरस्त कर दिया था और इसके साथ ही जम्मू कश्मीर के विशेष राज्य के दर्जे को खत्म कर दिया गया था। साथ ही कश्मीर और लद्दाख को बांटकर केंद्र शासित प्रदेशों में तब्दील कर दिया गया। भारत आज नई दिल्ली में बिम्स्टेक बिजनेस शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। आपको बता दें कि बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय संगठन है जिसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को बैंकॉक घोषणा पर हस्ताक्षर के साथ हुई थी। भारत के अलावा बिम्स्टेक में श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, नेपाल और भूटान शामिल हैं। भारत आज से तमिलनाडु में अपने पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति 2024 की मेजबानी करेगा। इस युद्धाभ्यास में करीब 30 देश भाग लेंगे, जिनमें 10 देश अपने लड़ाकू विमानों के साथ शामिल होंगे। यह अभ्यास दो चरणों में आयोजित किया जा रहा है, जिसका उद्देश्य भारत की रक्षा क्षमता का प्रदर्शन करना और भाग लेने वाली सेनाओं के अंतर संचालन को बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान कर और भाग लेने वाली सेनाओं के अंतर संचालन को बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान करेगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।